हरे कृष्णा, आप सभी को मोक्षदा एकादशी और गीता जयंती की हार्दिक शुभकामनाएं। मार्गशीर्ष यानी अगहन मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी का नाम है मोक्षदा एकादशी, अर्थात मोक्ष प्रदान करने वाली एकादशी। और इसी दिन भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को गीता का उपदेश भी दिया था, इसलिए आज के दिन गीता जयंती भी मनाई जाती है। तो आज के इस वीडियो में आप सुनेंगे मोक्षदा एकादशी की संपूर्ण कथा, साथ ही जानेंगे आज के शुभ मुहूर्त और पूजा विधि के बारे में। आज के दिन भगवत गीता का पाठ भी किया जाता है, साथ ही भागवत कथा भी सुनी जाती है। अगर आप भागवत कथा भी सुनना चाहते हो तो हमारे चैनल पर हर दिन नियम से भागवत कथा भी सुनाई जा रही है, जो कि अब पूर्ण होने वाली है। लगातार तीन महीनों से हमने आपको छोटे-छोटे अध्यायों के रूप में भागवत कथा का रसपान कराया है। अगर आपने एक बार भी इन कथाओं को नहीं सुना है तो प्लीज़ जरूर सुनिएगा। धर्मराज युधिष्ठिर ने उत्पन्ना एकादशी की उत्पत्ति, महिमा और महात्म्य आदि सुनकर भगवान कृष्ण से कहा, हे परम पूजनीय भगवान कृष्ण, हे त्रिलोकीनाथ, आप सभी को मोक्ष और सुख देने वाले हैं। मैं आपको प्रणाम करता हूँ। हे प्रभु, आप सभी पर कृपा करते हैं, मेरी एक जिज्ञासा को कृपा पूर्वक शांत कीजिए। तब भगवान कृष्ण ने कहा, हे धर्मराज, जो कुछ भी जानना चाहते हो निर्भय होकर कहो, मैं अवश्य ही तुम्हारी जिज्ञासा को शांत करूंगा। तब धर्मराज कहने लगे, हे प्रभु, यह जो आपने मार्गशीर्ष मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी के विषय में बताया है, उसे सुनकर मुझे बड़ी ही शांति प्राप्त हुई। अब आप कृपया कर मार्गशीर्ष मास के शुक्ल पक्ष में जो एकादशी पड़ती है उसके विषय में भी बताने की कृपा करें। उसका नाम क्या है, उस दिन कौन से देवी देवता की पूजा की जाती है और उसकी पूजन विधि क्या है? इस व्रत को करने से मनुष्य को क्या फल मिलता है? हे प्रभु, मेरे इन प्रश्नों का विस्तार सहित उत्तर देकर कृपया आप मेरी जिज्ञासा को दूर कीजिए तो आपकी बड़ी कृपा होगी। धर्मराज की बात सुनकर भगवान कृष्ण कहने लगे, हे धर्मराज, तुमने बहुत ही श्रेष्ठ प्रश्न किया है, इसलिए तुम्हारा यश संसार में फैलेगा। मार्गशीर्ष मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी अनेक पापों को नष्ट करने वाली है। संसार में इसे मोक्षदा एकादशी के नाम से जाना जाता है। इस एकादशी के दिन श्री दामोदर भगवान का धूप दीप नैवेद्य आदि से श्रद्धा और भक्ति पूर्वक पूजन करना चाहिए। हे कुंती पुत्र, इस एकादशी व्रत के प्रभाव से नरक में गए हुए माता पिता, पितर आदि को स्वर्ग की प्राप्ति होती है। हे धर्मराज, अब मैं तुमसे एकादशी व्रत की कथा कहता हूँ, ध्यानपूर्वक सुनो। वैखानस नाम का एक राजा प्राचीन नगर में राज्य करता था। उसके राज्य में चारों वेदों के ज्ञाता और ब्राह्मण रहा करते थे। राजा अपनी प्रजा का पालन पुत्रवत किया करता था। प्रजा भी अपने राजा को बहुत प्रेम करती थी।
एक रात को स्वप्न में राजा ने अपने पिता को नरक की यातनाएं भोगते देखा। इस प्रकार का स्वप्न देखकर राजा बड़ा ही व्याकुल हुआ। वह सुबह होने का बेचैनी से इंतजार करने लगा और सुबह होते ही उसने राजपुरोहितों को बुलाकर अपने रात्रि के स्वप्न की बात बताई। कहने लगा, हे ब्राह्मणों, रात को स्वप्न में मैंने अपने पिता को नरक की यातनाएं भोगते देखा है। उन्होंने मुझसे कहा है कि हे पुत्र, मैं घोर नरक भोग रहा हूँ, मेरी यहाँ से मुक्ति कराओ। हे राजपुरोहित जी, जब से मैंने अपने पिता के यह वचन सुने हैं तब से मुझे चैन नहीं है। अब मुझे राज सुख, ऐश्वर्य, हाथी, घोड़े, धन, स्त्री, पुत्र आदि कुछ भी सुखदायक प्रतीत नहीं हो रहे हैं। हे राजपुरोहित जी, अब मैं क्या करूं, कहाँ जाऊं? इस दुख के कारण मेरा शरीर तप रहा है। आप सब मुझे किसी प्रकार का तप, दान या व्रत आदि बताएं जिसे करने से मेरे पिता को मुक्ति प्राप्त हो सके। यदि मैंने अपने पिता को नरक की यातनाओं से मुक्त कराने के प्रयास नहीं किए तो मेरा जीवन तो निरर्थक है। जिसके पिता नरक की यातनाएं भोग रहे हों, उस व्यक्ति को इस धरती पर सुख भोगने का कोई अधिकार नहीं है। हे ब्राह्मण देवों, मुझे शीघ्र ही इसका कोई उपाय बताने का कष्ट करें। इस प्रकार कहकर राजा बहुत व्याकुल हो गया। राजा के आंतरिक दुख की पीड़ा को देखकर और सुनकर ब्राह्मणों ने आपस में विचार विमर्श किया। फिर सभी एकमत होकर राजा से कहने लगे, हे राजन, वर्तमान भूत और भविष्य के ज्ञाता पर्वत नाम के एक मुनि हैं। वे यहाँ से ज़्यादा दूर नहीं हैं। अगर आप अपने मन की व्यथा उनसे जाकर कहेंगे तो वे अवश्य ही इसका कोई सरल उपाय आपको बता सकते हैं। राजपुरोहितों की बात सुनकर और उनकी बात मानकर राजा मुनि के आश्रम में गए। आश्रम में अनेक शांत चित्त योगी और मुनि तपस्या कर रहे थे। चारों वेदों के ज्ञाता पर्वत मुनि दूसरे ब्रह्मा के समान बैठे जान पड़ रहे थे। उनके चेहरे से दिव्य तेज झलक रहा था। राजा ने मुनि को दंडवत प्रणाम किया और फिर अपना परिचय दिया। पर्वत मुनि ने राजा से कुशल क्षेम पूछी। तब राजा कहने लगे, हे मुनिवर, आपकी कृपा से मेरे राज्य में सब कुछ कुशल मंगल है, किंतु मेरे सामने अचानक ही एक ऐसी समस्या आ खड़ी है जिससे मेरा हृदय बड़ा ही अशांत हो रहा है। और तब राजा ने बड़े ही दुखी मन से रात को देखे गए स्वप्न की पूरी बात पर्वत मुनि को बता दी और फिर दुखी स्वर में कहने लगे, हे महर्षि, अब आप कृपया कर मेरा मार्गदर्शन कीजिए कि ऐसे में मुझे क्या उपाय करना चाहिए, कैसे मैं अपने पिता को नरक की यातना से मुक्ति दिला सकता हूँ। हे मुनिवर, जब से रात को मैंने अपने पिता के बारे में ऐसा स्वप्न देखा है तब से मुझे एक क्षण को भी चैन नहीं है। कृपया कर मुझे इस कष्ट से मुक्ति दिलाइए और कोई समाधान भी बताइए।
तब राजा की बात पर्वत मुनि ने बड़ी गंभीरतापूर्वक सुनी। फिर अपनी आंखें बंद कर भूत और भविष्य पर विचार करने लगे। कुछ पलों तक ध्यान और चिंतन करने के बाद उन्होंने कहा, हे राजन, मैंने अपने योग बल के द्वारा तुम्हारे पिता के सभी कुकर्मों का ज्ञान प्राप्त कर लिया है और मैं जान चुका हूँ कि आज वो किस प्रकार और क्यों नरक भोग रहे हैं। दरअसल उन्होंने अपने पूर्व जन्म में अपनी पत्नियों में भेदभाव किया था। अपनी बड़ी रानी के कहने में आकर उन्होंने अपनी दूसरी पत्नी को ऋतुदान मांगने पर नहीं दिया। उसी पाप के कर्म के कारण तुम्हारे पिता नरक में गए हैं। यह जानकर वैखानस राजा ने याचना भरे स्वर में कहा, हे ऋषिवर, मेरे पिता के उद्धार का कोई तो उपाय होगा। कृपया आप मुझे उस उपाय को बताने की कृपा करें कि किस प्रकार मेरे पिता इस पाप से मुक्त हो सकेंगे। तब पर्वत मुनि कहने लगे, हे राजन, मार्गशीर्ष मास के शुक्ल पक्ष में जो एकादशी होती है उसे मोक्षदा एकादशी कहते हैं और यह मोक्ष प्रदान करने वाली होती है। आप इस मोक्षदा एकादशी का व्रत श्रद्धा और निष्ठा के साथ करें और उस व्रत के पुण्य को संकल्प करके अपने पिता को अर्पित कर दें। एकादशी व्रत के पुण्य से आपके पिता को अवश्य ही नरक से मुक्ति मिल जाएगी। पर्वत मुनि के ऐसे वचनों को सुनकर राजा ने उन्हें धन्यवाद किया। उन्हें प्रणाम कर राजा अपने राज्य को लौट आया और परिवार सहित मोक्षदा एकादशी का विधि पूर्वक व्रत किया। इस व्रत के पुण्य को राजा ने अपने पिता को अर्पित कर दिया और फिर इस व्रत के प्रभाव से राजा के पिता को सहज ही मुक्ति मिल गई। स्वर्ग को प्रस्थान करते हुए राजा के पिता ने कहा, हे पुत्र, तेरा कल्याण हो। इतना कहकर राजा के पिता ने स्वर्ग को प्रस्थान किया। इसलिए हे धर्मराज, जो मनुष्य मार्गशीर्ष मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी का उपवास करते हैं, उनके सभी पाप, सभी कष्ट, सभी दुख दूर हो जाते हैं और अंत में वे स्वर्ग लोक को प्राप्त होते हैं। इस उपवास से उत्तम और मोक्ष प्रदान करने वाला कोई भी दूसरा व्रत नहीं। इस कथा को सुनने और पढ़ने से ही अनंत फल की प्राप्ति हो जाती है और यह व्रत मोक्ष प्रदान करने वाला चिंतामणि के समान है, जिससे उपवास करने वाले की सभी मनोकामनाएं शीघ्र पूर्ण हो जाती हैं। हे धर्मराज, प्रत्येक मनुष्य की प्रबल इच्छा होती है कि वो अंत समय में मोक्ष प्राप्त करे। मोक्ष की इच्छा करने वाले भक्तों के लिए मोक्षदा एकादशी का यह दिन अति महत्वपूर्ण होता है। इसलिए मोक्षदा एकादशी के दिन भक्ति भाव और विश्वास के साथ भगवान श्री हरि की पूजा अर्चना करनी चाहिए। यह माता पिता के प्रति भक्ति और दूसरों के लिए पुण्य अर्पित करने की श्रेष्ठ और पवित्र कथा है। मोक्षदा एकादशी का दिन केवल मनुष्यों का नहीं बल्कि उनके पितरों का भी भला करता है। अपने किसी सगे संबंधी मित्र बंधु को भी इस उपवास का फल अर्पण करने से उनके भी पापों और क्लेशों का नाश हो जाता है। सभी प्रेम से बोलिए, विष्णु भगवान की जय, कृष्ण भगवान की जय।
अब जानिए तिथि, शुभ मुहूर्त और पूजा विधि के बारे में।
इस बार एकादशी की तिथि दो दिन होने के कारण एकादशी का व्रत दो दिन रखा जाएगा। 22 दिसंबर शुक्रवार को मोक्षदा एकादशी और गीता जयंती है और ये जो एकादशी का व्रत है वो दशमी तिथि युक्त एकादशी रहेगी। इस दिन सभी गृहस्थ जन उपवास रखते हैं और 23 दिसंबर शनिवार को रहने वाली एकादशी द्वादशी तिथि युक्त एकादशी होगी, यानी इस दिन एकादशी और द्वादशी तिथि दोनों रहेगी। इस दिन सभी वैष्णव संप्रदाय के लोग, इस्कॉन से जुड़े हुए लोग या फिर जिन लोगों ने दीक्षा ग्रहण की हुई होती है वो लोग उपवास रखते हैं। हालांकि गृहस्थ जन भी इस दिन उपवास रख सकते हैं, क्योंकि जो लोग भी मोक्ष प्राप्ति की इच्छा रखते हैं वो दोनों ही एकादशी का चाहे तो उपवास रख सकते हैं। जो लोग शुक्रवार के दिन एकादशी का उपवास रखेंगे उन्हें 23 दिसंबर शनिवार को दोपहर में एक बजे से एक बजकर पैंतालीस मिनट के बीच में अपना व्रत खोलना होगा, यानी व्रत का पारणा करना होगा। और जो लोग दूसरे दिन की एकादशी का व्रत रखेंगे तो उन्हें रविवार के दिन यानी 24 दिसंबर को सुबह सात बजकर दस मिनट से सात बजकर पैंतालीस मिनट के बीच में व्रत का पारणा करना होगा, यानी अपना उपवास खोलना होगा।
मोक्षदा एकादशी व्रत के दिन क्योंकि भगवान श्री हरि की पूजा की जाती है, इस दिन गीता जयंती भी है, तो इसलिए आज के दिन भगवान कृष्ण की पूजा विशेष रूप से करनी चाहिए। आज के दिन भगवत गीता का पाठ किया जाना चाहिए। अगर आप सभी अध्यायों को नहीं पढ़ सकते या सुन सकते तो कम से कम किसी भी एक श्लोक का पाठ आज के दिन आपको पूजा करते समय करना चाहिए। भगवत गीता की किताब अगर आपके पास है तो विधिवत पूजा भी करनी चाहिए। एकादशी का व्रत करने वाले भक्तों को दशमी तिथि से ही कुछ नियमों का पालन करना होता है। एकादशी व्रत अन्य सभी व्रतों की तुलना में बहुत कठिन होता है, क्योंकि इस व्रत का पालन पूरे तीन दिन तक किया जाता है। इसमें दशमी तिथि के सूर्यास्त के बाद से अन्न का त्याग किया जाता है और दशमी तिथि को किया गया भोजन भी शुद्ध सात्विक होना चाहिए। मसूर की दाल, उड़द की दाल, साथ ही किसी भी प्रकार का तामसिक भोजन इस दिन नहीं किया जाना चाहिए और अगले दिन विधिवत पालन करते हुए एकादशी का व्रत रखना चाहिए। मोक्षदा एकादशी व्रत की पूजा ब्रह्म मुहूर्त में उठकर की जानी चाहिए। कहते हैं ब्रह्म मुहूर्त में उठकर की गई पूजा को भगवान जल्दी स्वीकार करते हैं। एकादशी का व्रत रखने वाले भक्तों को सुबह स्नान करके पीले वस्त्र धारण कर हाथ में जल या पुष्प लेकर व्रत का संकल्प लेना चाहिए। इसके बाद अपने पितरों के नाम से सूर्य देवता को अर्घ देना चाहिए और फिर पीले आसन पर बैठकर पूजा की तैयारी करनी चाहिए। घर की साफ सफाई करके मंदिर में और घर के चारों कोनों में गंगा जल छिड़क कर पवित्र करना चाहिए। इसके बाद अगर आपके पास भगवत गीता की किताब है तो उसे भी मंदिर में रखना चाहिए। फिर सबसे पहले भगवान गणेश की, भगवान श्री हरि, माँ लक्ष्मी जी, भगवान कृष्ण, राधा रानी की और भगवत गीता की पूजा आपको करनी चाहिए। आज की पूजा में यानी कि एकादशी व्रत में पीले रंग का प्रयोग ज़्यादा से ज़्यादा किया जाता है, चाहे फल हो या फूल हो या मिठाई हो।
धूप दीपक जलाकर भगवान की पूजा करें, पंचामृत भगवान को अर्पित करें। आज के व्रत में भगवान कृष्ण को तुलसी जी की मंजरी चढ़ाई जाती है। आपको इस बात का ध्यान रखना है, भगवान श्री हरि को आप जो भी भोग लगाएं, चाहे फल का या मिठाई का या किसी भी पकवान का, उसमें तुलसी जी के पत्ते रखकर जरूर अर्पित करें, क्योंकि बिना तुलसी जी के भगवान श्री हरि अपना कोई भी भोग स्वीकार नहीं करते हैं। इसके साथ ही माँ लक्ष्मी जी को तुलसी दल कभी भी अर्पित नहीं किए जाते हैं। भगवान श्री हरि को चंदन का तिलक लगाएं। याद रखना है कि आज की पूजा में भगवान श्री हरि को अक्षत अर्पित नहीं किए जाते हैं और न ही आज के दिन आपके घर में चावल का प्रयोग होना चाहिए। चावल ना तो आपको बनाने हैं और ना ही खाने हैं। पूजा करते समय ओम नमो नारायण या ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का 108 बार जाप करना चाहिए। साथ ही भगवान कृष्ण के मंत्रों का जाप करना चाहिए। कहते हैं जिन्हें संतान सुख प्राप्त नहीं है और संतान सुख की कामना रखते हैं, उन भक्तों को आज के दिन विशेष रूप से भगवान कृष्ण की पूजा करनी चाहिए। संतान गोपाल मंत्र का जाप करके भगवान कृष्ण को माखन और मिश्री का भोग लगाना चाहिए। संतान गोपाल मंत्र है: देवकी सुत गोविंद वासुदेव जगतपते, देही में तनयम कृष्ण त्वामहम शरणम गतः। इस मंत्र का आप अपनी सामर्थ्य के अनुसार जाप करें। श्रद्धा और विश्वास के साथ किए गए जाप को ही भगवान स्वीकार करते हैं, इस बात का ध्यान आपको रखना है। कहते हैं कि मोक्षदा एकादशी के दिन भगवत गीता का पाठ जरूर करना चाहिए। अगर आपके पास किताब नहीं है तो आप फ़ोन वगैरह में देखकर भी भगवत गीता के श्लोकों का पाठ कर सकते हैं। आपके पास समय नहीं है तो कम से कम एक श्लोक का पाठ ही आज के दिन आप कर लें तो वो भी बहुत काफ़ी होगा। कहते हैं आपके जीवन में कोई भी दुख है, कोई समस्या है तो उसके निवारण के लिए भगवत गीता का पाठ जरूर करना चाहिए। इस प्रकार विष्णु चालीसा का पाठ करें, आरती करें और सबसे अंत में क्षमा याचना जरूर करें। फिर अपना व्रत प्रारंभ करें। क्योंकि तुलसी जी भगवान श्री हरि को बहुत प्रिय होती हैं तो तुलसी जी के गमले में सुबह और शाम के समय दीपक जरूर जलाना चाहिए। तुलसी जी को एकादशी के दिन जल अर्पित नहीं किया जाता है, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। इसके साथ ही एकादशी के दिन आप अपने सभी आराध्य देवी देवताओं की पूजा करें, कुल देवी देवताओं की पूजा करें, पीपल के वृक्ष की पूजा करें। पीपल की जड़ में आप मीठा जल अर्पित करके किसी भी एक विशेष मंत्र का जाप, जो भी आप अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए करना चाहते हैं, उसका जाप आप पीपल के वृक्ष के नीचे जरूर करें। केले के पेड़ की पूजा करें। केले के पेड़ की जड़ में मीठा जल अर्पित करके चने की दाल और गुड़ अर्पित करें, क्योंकि केले के पेड़ में साक्षात श्री हरि का वास माना जाता है। इस प्रकार दिन भर आप भगवान श्री हरि और भगवान कृष्ण का ध्यान करते हुए अपना व्रत रखें। ध्यान रखना है किसी प्रकार की चोरी, झूठ, निंदा, पाप, क्रोध आपको व्रत के दिन नहीं करना चाहिए। शाम के समय भी इसी प्रकार विधिवत पूजा करें और आरती करने के बाद जो भी भोग आपने भगवान के लिए बनाया है उसे अर्पित करें। आज के दिन भगवान श्री हरि को और भगवान कृष्ण को पंजीरी का भोग भी लगाया जाता है। आप अपनी अपनी सामर्थ्य के अनुसार जो भी भोग लगाएं बस उसे प्रसन्न मन से जरूर अर्पित करें।
अगर आपके पास भोग लगाने के लिए कुछ भी नहीं है तो आप केवल जल और तुलसी दल भगवान को अर्पित कर सकते हैं। भगवान इसे भी खुशी-खुशी स्वीकार कर लेंगे, क्योंकि भगवान सिर्फ श्रद्धा देखते हैं, विश्वास देखते हैं, ना कि ये देखते हैं कि आपने उनकी पूजा में कितने रुपए खर्च किए। इसलिए आपके मन में श्रद्धा और विश्वास का होना बहुत ज़रूरी है। जो लोग एकादशी के उपवास में बिना कुछ खाए नहीं रह सकते, वो रात की पूजा करने के बाद कोई भी फल खा सकते हैं, फलाहार आप कर सकते हैं। अगले दिन आप पूजा करने के बाद किसी भी योग्य ब्राह्मण को या निर्धन व्यक्ति को भोजन कराकर अपना व्रत खोल सकते हैं, यानी कि अन्न ग्रहण कर सकते हैं। एकादशी व्रत का पारण द्वादशी तिथि को किया जाता है, तो जो भी शुभ मुहूर्त मैंने आपको बताया उस समय आप विधिवत पूजा करें। द्वादशी तिथि को आप जो कुछ भी दान करें उसका संकल्प आप सुबह के समय जरूर लें। संकल्प लेकर किया गया दान सबसे ज़्यादा पुण्यदायी होता है। और आपको ये भी ध्यान रखना है कि द्वादशी तिथि के दिन भी आपको ठीक वैसे ही पूजा करनी है जैसे कि आपने एकादशी व्रत में सुबह के समय या शाम के समय की होती है। व्रत की कथा आपको द्वादशी तिथि के दिन भी सुननी चाहिए। आप दान में जो भी सामग्री देना चाहते हैं, रुपए पैसों का दान, वस्त्र का, अनाज का दान, उसे आप मंदिर में पूजा करते समय जरूर रखें और जब पूजा हो जाए तो इस सामग्री को अपने माथे से लगाकर उसके बाद ही दान करना चाहिए। दान में दी जाने वाली सामग्री इस तरह की हो कि वो किसी के काम आ सके और हमेशा दान योग्य व्यक्ति को ही देना चाहिए जो कि उसका उपयोग कर सके, जो उसके लिए ज़रूरी हो। इस प्रकार से आप द्वादशी तिथि के दिन पूजा करके अपना व्रत खोल सकते हैं। अगर आप किसी प्रकार दान ना दे पाएँ, कई बार ऐसा होता है कि आसपास ऐसे लोग नहीं मिल पाते जो दान ले सकें, तो आप आज के दिन गाय को हरा चारा या गुड़ और रोटी खिला सकते हैं। और अगर ऐसा भी संभव ना हो तो आप चींटियों के लिए आटा और शक्कर मिलाकर जरूर डालें। कहते हैं ऐसा करने से भगवान श्री हरि बहुत प्रसन्न होते हैं। इस प्रकार आप विधिवत पालन कर अपना व्रत खोल सकते हैं। द्वादशी तिथि के दिन किया गया भोजन भी शुद्ध सात्विक होना चाहिए, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में विष्णु भगवान की जय जरूर लिखिएगा।